जय हिंद दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों अगर आप भी MSc 2nd semester के छात्र हैं तो ये वीडियो को आपको अंत तक देखना है और आपका सब्जेक्ट यदि chemistry है तो, तो आज हम लेकर आए हैं msc chemistry का यहाँ पर पेपर, जो कि सेकेंड सेमेस्टर का है और फर्स्ट पेपर है। और ये पेपर है अक्टूबर 2022 का, ठीक है। चूँकि आपको पता है कि पुराने पेपर से काफ़ी सारे प्रश्न आपके पूछे जाते हैं और किस प्रकार का जो पेपर आता है आपको पता भी चल जाएगा, इसलिए मैं ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। inorganic chemistry का पेपर है, तो वीडियो को आपको अंत तक देखना है और इन क्वेश्चनों को आपको तैयार भी कर लेना है। और मैं आपको बता दूँ, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं दो हज़ार ये बाईस तेईस का है, तेईस का पेपर मैंने अपलोड कर दिया है और ये 2022 का भी अपलोड कर रहा हूँ। आप जो है 2-3 ईयर old paper आप पढ़ लेंगे तो आपको पास होने से कोई रोक नहीं सकता। उन क्वेश्चनों को आपको अच्छे से तैयार कर लेना है बस, ठीक है। 3 ईयर के आप पेपर पढ़ लीजिएगा बस, ठीक है। आपके उतने में से जो है सारे क्वेश्चन आपके लगभग में फंस ही जाएंगे, ठीक है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि हमें भी काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है और आपका यहाँ पर फायदा होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर जो है ऑल सेमेस्टर के आपको पेपर देखने को मिलेंगे msc chemistry के, ठीक है। जैसे कि अभी यहाँ मैं सेकंड सेमेस्टर का अपलोड कर रहा हूँ, थर्ड फोर्थ सभी सेमेस्टर के आपको पेपर देखने को मिल जाएंगे। प्रीवियस ईयर के 2022 हुआ, 2021 हुआ, 2023 हुआ, अलग अलग यूनिवर्सिटी के, क्योंकि यहाँ पर सबका सिलेबस सेम रहता है तो पेपर में जो है काफ़ी सारे प्रश्न आपके फंसते हैं। यहाँ पर 40 अंक का ये पेपर है, 3 घंटे का समय था। तो चलिए देख लेते हैं पेपर कैसा आया है भाई। और आप किस यूनिवर्सिटी से नीचे एक बार कमेंट करके सभी के सभी बताइएगा, ठीक है। मैं आपसे पैसे वैसे नहीं मांग रहा हूँ, आपको कमेंट करके बताना है कि आप किस यूनिवर्सिटी से हैं। और ये पेपर मैं अपलोड कर रहा हूँ raja_shankar_shah_university Chhindwara का, ठीक है। बाकी आप किस यूनिवर्सिटी से हैं वो नीचे कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। और सब्सक्राइब तो कर ही लेना है, सभी पेपर आपको मिल जाएंगे। चैनल पे जाकर देख लीजिएगा या तो सर्च करेंगे तो आ जाएगा, वैसा आपको मिल जाएंगे वीडियो। बाकी आपको जो है playlist भी मैं दे दूंगा एक बनाकर, डिस्क्रिप्शन एक बार चेक कर लीजिएगा, वहाँ पर playlist मैं बनाकर दे दूंगा। सारे msc 2nd sem chemistry के पूरे पेपर के पेपर मिल जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं inorganic chemistry का। काफ़ी ज़्यादा यहाँ समय से मैं बोल रहा हूँ। सभी प्रश्न अनिवार्य है, यहाँ पर नोट वगैरह दिया हुआ है तो ये अनिवार्य है। खंड आके यहाँ पर बात करें सेक्शन ए में तो वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, हिंदी इंग्लिश दोनों में पेपर आपका दिया हुआ है। जो कि 5 विकल्प पूछे गए थे, प्रत्येक विकल्प एक एक अंक का था, इस प्रकार 5 अंक के हो जाते हैं। और सभी विकल्प के आंसर जो जो विकल्प आपको बन रहे हैं कमेंट करके नीचे बताइएगा। पहला विकल्प, इनमें से कौन तीव्र लिगेंड विस्थापन दिखाता है? Option C U two plus plus two और M N plus two, Z N plus two और जो दो नंबर का सी ओ प्लस टू। सभी के आंसर आपको कमेंट करके बताना, मैं नहीं बता रहा हूँ। इंग्लिश से भी जिसको पढ़ना है तो पढ़ सकते हैं, बाकी हिंदी इंग्लिश दोनों में पेपर दिया हुआ है। <clears throat> दूसरा, आइसोवैलेंट आयन में इनमें से सबसे ज़्यादा क्रियाशील होगा। पहला ऑप्शन दिया हुआ, पहला, दूसरा, तीसरा। वीडियो को आपको रोककर विकल्प वगैरह पढ़ लेना है, ठीक है। और सही आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। मैं इतना समय दे रहा हूँ, आप पढ़ ही सकते हैं आराम से। तीसरा प्रश्न जो पूछा है, सबसे पहले ओलेफिन संकुल का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? कोल्बे, एडबम, जाइसे, फ्रीडेल, ठीक है। ये विकल्प आपके सामने है, सही आंसर सभी के सभी आपको कमेंट करके बताना है सभी प्रश्नों के आंसर। जो अब यहाँ पर अगला जो प्रश्न आता है, three D five upon two stand में एल का मान क्या होगा?
पहला है जीरो, दूसरा दो और तीसरा चार और चौथा है, चौथा में दिया है तीन। तो सही आंसर कमेंट करके प्लीज़ बताइएगा। और जो अगला यहाँ पर विकल्प है, इनमें से कौन सा चुंबकीय सेंस सेंसिटिव सेंस या जबान नहीं फंस पलट रही है, सेंसिटिविलिटी को सूत्र का सूत्र है। हे भगवान, इनमें से कौन सा चुंबकीय सेंसेपिलिटी सेंसेप्टिबिलिटी, ओहो चलो रहने दो, ठीक है, मैं यहाँ मेरे बस का नहीं है ये प्रश्न। आ यहाँ पर एक्स एम बराबर एम अपॉन टी और बी ऑप्शन एक्स एम बराबर एच अपॉन वन, और यहाँ पर सा नंबर है X M is equal to one upon H और दा है यहाँ पर एच एम बराबर टी अपॉन एम। देख लेना, आपको पढ़ लेना है और आंसर आपको बता देना है। अब यहाँ पर जो खंड बा है सेक्शन बी, लघुत्तरीय प्रश्न यहाँ पर देखेंगे, शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन, जो कि पाँच अंक के यहाँ पर प्रश्न आपके दिए हुए हैं। सॉरी, पाँच अंक के नहीं, पाँच प्रश्न दिए हैं, दो दो अंक के, इस प्रकार दस अंक के हो जाते हैं। दो दो अंक के पाँच प्रश्न, दस अंक के यहाँ पर प्रश्न पूछे हैं, जो कि सेक्शन बी में। सभी यूनिट से आपको एक एक प्रश्न मिल जाएगा और अथवा में भी एक प्रश्न मिल जाएगा। क्षार हाइड्रोलिसिस क्या है, कोई एक संभव प्रक्रिया लिखिए। इन सभी प्रश्नों को तैयार कर लेना, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टाइप के प्रश्न है भाई। और अथवा का प्रश्न की बात करें, निष्क्रिय संकुल क्या होते हैं, व्हाट आर इनर्ट कॉम्प्लेक्स. अगला यहाँ पर इक्कीस सेकंड से जो प्रश्न पूछे हैं, तीसरा ट्रांस प्रभाव के बारे में लिखिए, write about the trans effect, ठीक है, ट्रांस इफेक्ट के बारे में लिखना था। अगला यहाँ पर जो प्रश्न है अथवा का इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण अभिक्रिया की प्रक्रिया को समझाइए। तीसरी इकाई से यहाँ पर प्रश्न पूछे हैं, क्लोरो और नीडो बोरेंस की संरचना बनाइए। अथवा की यहाँ पर बात करें तो आर्क आर्कनो बोरान के बारे में लिखिए। तो सभी प्रश्न आपको तैयार कर लेना है, कोई प्रश्न आपके पेपर में आ सकते हैं। इकाई चौथे की यहाँ पर बात करें, संपूर्ण एंगुलर क्वांटम नंबर को विस्तार से समझाइए। अथवा की यहाँ पर बात करें, डी टू सिस्टम के लिए आर्गल का चित्र बनाइए। और अभी तक सब्सक्राइब और लाइक जिसने नहीं किया तो कर दीजिए। वही अलग अलग यूनिवर्सिटी के पेपर आप तक की हम इस चैनल के माध्यम से पहुंचाएंगे। डिस्क्रिप्शन में Teligram Group मिल जाएगा और कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा ग्रुप, Teligram Group. छठवां जो प्रश्न है, संक्रमण धातु संकुलों की चुंबकीय विशेषताओं को समझाइए। अब यहाँ पर जो अगला प्रश्न है, जी वैल्यू का वर्णन कीजिए। अब यहाँ पर खंड सामने आ जाते हैं, चूँकि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, पाँच पाँच अंक के पाँच प्रश्न दिए हैं, प्रत्येक प्रश्न पाँच अंक के, इस प्रकार पच्चीस अंक यहाँ पर अंक दिए हुए हैं। अष्टभुजी संकुलों में नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया की प्रक्रिया को समझाइए। और अथवा में जो प्रश्न है, सीओ थर्ड अष्ट अष्टभुजी संकुल में अम्ल हाइड्रोलिसिस प्रक्रिया को समझाइए। इकाई दूसरे से यहाँ पर बात करें तो वर्ग समतलीय लिगेंड की प्रतिस्थापन प्रक्रिया को समझाइए। अथवा की यहाँ पर बात करें तो अथवा से यहाँ पर पूछा है क्या, मार्कस हस सिद्धांत को समझाइए। बाह्य और आंतरिक वृत्त में इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण के लिए जरूरी ऊर्जा अवरोधों के प्रकारों के बारे में लिखिए और मार्कस हस सिद्धांत के उपयोग लिखिए। तीसरा जो इकाई तीसरा से यहाँ पर यूनिट तीन से यहाँ पर पूछें किस टाइप के प्रश्न, कार्बधात्विक यौगिक क्या होते हैं, उनके प्रकारों को लिखिए। कार्बधात्विक यौगिक किसे कैसे बनाए जाते हैं, उनकी विधि भी लिखिए। बहुत ही सरल टाइप का प्रश्न है, तो भाई तैयार कर लेना है आपको, अच्छे से डिटेल से तैयार करना है। पाँच अंक में पूछा है, बड़ा ही लिखना पड़ेगा। कार्बधात्विक यौगिक में ऑक्सीडेटिव एडिशन और बीटा एलिमिनेशन एक्टिवेशन अभिक्रिया की प्रक्रिया को समझाइए। अगला यहाँ पर जो इकाई फोर से यहाँ पर पूछा है, चार्ज स्थानांतरण स्पेक्ट्रा को समझाइए। टेन डी क्यू के इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन के लिए रिलैक्सेशन इंटेंसिटी सिटी को बताइए। ठीक है, इंटेंसिटी को आपको जो है यहाँ पर बताना है। आठवें की यहाँ पर बात आ जाती है, इंग्लिश में भी दिए हुआ है, आप पढ़ लीजिएगा। संक्रमण धातु संकुलों के लिए तनाबे सुगानो चित्र बनाइए। तनाबे सुगानो डायग्राम आपको बनाना है। इकाई पाँच की यहाँ पर बात करें तो पूछा है एक्सचेंज कपलिंग और स्पिन क्रॉसओवर को समझाइए। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्पिन क्रॉस क्रॉसओवर अक्सर पूछ लेता है, तो भाई तैयार कर लेना है। और मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ किस यूनिवर्सिटी से नीचे आप अपना उपस्थिति दर्ज कराएं भाई। और यहाँ पर जो अथवा में प्रश्न है, क्या आर्बिटल सह सहयोगिता का समन समझाइए। ठीक है, आर्बिटल सहयोगिता का समन समझाइए। ये भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आईएमपी टाइप का ही प्रश्न है, अक्सर पूछ लेता है, क्योंकि मैं वैसे ही कई सारे पेपर अपलोड करता हूँ तो पता है किस टाइप के प्रश्न यहाँ पर ज़्यादातर आते हैं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ज़्यादा मैं ज्ञान नहीं दे दे रहा हूँ। ठीक है, जितना पता है उतना मैं बता दे रहा हूँ बस। तो ये था 2000 अक्टूबर 2022 का पेपर। ठीक है, बाकी आपको सारे पेपर आपको मिल जाएंगे, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक, फिजिकल, स्पेक्ट्रोस्कोपी और कंप्यूटर वगैरह के भी। तो सब्सक्राइब करके रख लेना है और जो भी प्रश्न है नीचे कमेंट करके बताइएगा। पीडीएफ लेना है तो आपको डिस्क्रिप्शन में Teligram Group, व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, तो आप वहाँ से ले सकते हैं आराम से पीडीएफ वगैरह भी। तो ये थे 2022 के पेपर। जैसे कि जैसे कि आपको पता है कि यहाँ 2023 का मैंने पेपर अपलोड किया है, जाकर देख लीजिएगा। हो सकता है आपकी यूनिवर्सिटी में आए, किसी यूनिवर्सिटी से नीचे कमेंट करके बताइएगा। और मैं फर्स्ट सेमेस्टर chemistry के नोट नोट्स उपलब्ध हैं हमारे पास, हिंदी इंग्लिश मिक्स, अपने दोस्तों भाइयों को ज़रूर बताइएगा। बाकी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो पर। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। बाय।